क्या आप जानते हैं कि इस्ट्रों की पहली रॉकेट को साइकल पर लिया गया था साथ आप इस बात को जानते होंगे लेकिन क्या आपको ये भी पता है कि भारत में हर साल जितने बच्चे जनम लेते हैं ये उस्टेलिया की कुल आबादी की बराबरी की होती है और क्या आपको ये भी पता है कि महाराष्ट की लोनार जिल पृत्वी से एक उलका टकराने के बाद बनी थी। नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अंसुमन नायक और आज की वीडियो में हम भारत से जुड़े हुए ऐसे ही कुछ रोचक, मज़ेदार और जानकारी से भर हुए तथ्यों के बारे में बात करने वाले हैं साथ आपको इस बात पर भरोचा नहीं होगा लेकिन ऐसा माना जाता है कि लगभग 10 करोड साल पहले भारत एक दीप था फैक्ट नमबर टू सिंदू घाटी की सभ्यता दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता है और इसलिए भारत को दुनिया की सबसे पुरानी और उन्नत सभ प्रगदान रहा है अगर भारत की तिरूपति वाला जी और कासिव इस्वनाथ मंदिर में हर साल आने वाले लोगों की संख्या को एक साथ जोड़ दिया जाए तो यह वर्टिकन सिटी और मक्का में आने वाले लोगों से भी ज्यादा है फैक्ट नमबर फाइब यह बात आ में दुनिया के सबसे जादा लोग एकठय होते हैं collect number 6 इंडोनेशिया पाकश्तान के बादूनिया की सबसे बड़ी मुसलिम अबादी भारत नेकिन पूरे दुनिया भर में जितने भी मुस्लिम देश हैं उन सब के मुकाबले भारत में सबसे ज़्यादा मस्जीदे पाई जाती है और भारत में कुल तीन लाग से ज़्यादा मस्जीदे है अभी आप सब लोग हाय स्टडीज के लिए फॉरें जाते हैं लेकिन दुनिया की सबसे पहली विश्व व बड़ा स्कूल है और यहां पर 45,000 से भी ज़्यादा चात्र पड़ते हैं इंडियन डेल की बात करें तो अभी इंडियन डेल वेज में 13 लाग से ज़्यादा एंप्लोई काम कर रहे हैं और यह कई देशों के टोटल पॉपलिशन से भी ज़्यादा है भारत दुनिया का सब से बड़ा अंग्रेजी भासा बोलने वाला देश है यह बात साथ आप सब जानते होंगे लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आने वाले कुछ सालों में पूरे दुनिया भर में जितने भी करमचारी हैं उनकी कुल तादात की 25 परसेंट भारती होने वाले है फैक्ट नवर 11 जसे कि पहले में आप सभी को बताया था कि भारत की पहली rocket kit को cycle में लिया गया था और हमारी पहली satellite को launch करने के लिए भी बेल गाड़ी से लिया गया था लेकिन आज इसरो और हमारी space program की बात करे तो इसे दुनिया की top 5 space agencies में गिना जाता है फैक्ट नमबर 12 लोनार जिल जो की महारास्टर में है ऐसा बता जाता है कि पृत्वी में एक वुलका आके टकराई थी और इसी की वसे जिल का निर्मान हुआ था फैक्ट नमबर 13 अंग्रेजी अभिनेता सर बेन किंग्सले का असली नाम कृष्णा पंडित भाजी है और उनके जो पूरबस थे वो भारती है फैक्ट नमबर 14 भारत का गाउं है जिसके कोई भी घर में दरवाजन नहीं होते हैं इस गाउं का नाम सनी सिंगनापूर है और ये महारास्टर में है ऐसा बता जाता है कि इस गाउं में कभी भी चोरी नहीं होती है और लोगों का ये विश्वास है कि जो भी यहां चोरी कर उसे स्थानीदेव का प्रकोब जहलना पड़ेगा और इसी वज़े से इस गाव में अभी तक पुलिस टेशन भी नहीं है इस पहाड के उपर अगर आप गाड़ी रखेंगे तो ये उसे अपनी तरफ खींचने लगता है पहले ये बात सिर्फ कहानियों में था लेकिन अब इस बात को काफी सारे लोग जान चुके है पिस्तो नाथन आनन जो की भारत के सतरंज के बादसा हैं वो दुनिया के पहले सतरंज के खिलाड़ी हैं जिन्नोंने नौक आउट, टूर्नमेंट और मैच तीन अलग-अलग टाइप में विस्तो चैंपियंचिप जीत चुके हैं एक और बात में बताना भूल गया कि जो सतरंज का खेल है इसको भी भारत में सुरू किया गया था आपके सर्ट्स में जो वर्टन्स लगे हुए हैं इनका अविस्कार भी सबसे पहले भारत में हुआ था सिर्व इतना ही नहीं बलकि स्केल, सैंपू, जीरो, पाई की वेलू, त्रिकोण, मिती, बीजगणित या फिर कलन का अविस्कार भी भारत में हुआ था इसकी अलावा मोतिया बिन सर्जरी और प्लास्टिक सर्जरी की खोज भी भारत में की गई थी भारत में डॉल्फिन पकड़ने पर प्रतिवन्ध है और वेस्ते भी डॉल्फिन्स को भारत में कोई इतना जादा खत्रा नहीं होता है भारत की तक्नीकी राजधानी बेंगलूर में कारेलेों की संख्या में 2007 के बाद करीब 6 गुना इजाफा हुआ है और अभी सिंगपूर के मुकाबले भी बेंगलूर में जादा एक रेट के कारेले मौझूद है ये बात साथ आप सभी जानते होंगे कि भारत में हर साल सबसे जादा फिल्में बनाई जाती है और ये बाद भी साथ आप सब जानते होंगे कि भारत अभी दुनिया का सबसे ज़्यादा दूद उत्पादन करने वाला देश है आप सभी को जानकर हरानी हो सकती है कि भारत में हर साल 32,719 सत्याएं की जाती है और इसमें भी भारत पूरे दुनिया में पहले नंबर पहले है कर्मन आसना नदी को भारत में एक सापित नदी माना जाता है और ऐसा कहा जाता है कि अगर को इस नदी को छोएगा तो उसकी सब ही जोजनाएं फेल हो जाएगी इतिहास के दो बड़े धर्म, बहुत धर्म और जैन धर्म भारत में स्तापित किये गए थे हिमाचल प्रदेश में चायाल नाम की एक जगा है जहां पर दुनिया की सबसे उंची क्रिकेट पिच मौजूद है महाली में जब भारत और पाकस्तान के बीज वर्ल कव फाइनल चल रहा था तो तब इसे लगभग 15 करोड दरसक एक साथ देख रहे थे दुनिया की पहली गरनाइड मंदिर जिसका नाम बुर्षदेश्वर मंदिर है और ये तमिल लाड में मौजूद है इस मंदिर को 11 सताब्धी के दौरान बना गया था और इसको बनाने के लिए बस 5 साल लगे थे फैक्ट नमबर 28 17 सेचुरी के दौर में भारत दुनिया का सबसे अमीर देशों में से एक था और आज भी भारत में दुनिया की तीसरी सबसे वड़ी अर्थववस्ता मौजूद है फैक्ट नमबर 29 सूपर कंप्यूटर बनाने में भारत अभी उनाइटेट स्टेट और जे लाइए फैक्ट नमबर 31 पूरे दुनिया के मुकाबले भारत में साकाहरी लोगों की तादात सबसे ज्यादा है और यहां तक की पीज़ाहट में के तरब से भारतियों के लिए स्पेसिली साकाहरी मेनू लागू किया गया था और इनमें से पीज़ाहट की तरब से सबसे प पहले भारत में शुरूग गया था और भारत ने पूरी दुनिया को जोग विद्या भी सिखाया था जो की लगभग 5000 साल से भी ज्यादा पुराना है दोस्तों कि आपको पता है कि दुनिया की सबसे बड़े परिवारों में से एक भारत में मौझूद है जिसमें एक आदमी के 49 पत्निया है और उसके कुल 94 बच्चे हैं तो दोस्तों ये थी भारत से जुड़े हुए कुछ रोचक मज़दार और जानकारी से भर हुए फैक्ट्स को लेके एक छोड़े से वीडियो आसा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और सेर करना मत भूलेगा और अगर आप हमारी चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब करना भी मत भूलेगा तो अभी के लिए इतना ही मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए ज्याहिन बंदे मातर